हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आप सभी के लिए लेके आए हैं एक बहुत ही बड़ा अपडेट जो कि आपके N T A U G C NET June 2024 के एग्जाम से जुड़ा हुआ है। आप सभी को वेट है अपने एग्जाम के फॉर्म का, और फॉर्म के बारे में कोई भी देखा जाए आपको अपडेट ऑफिशियल रूप से नहीं दिया जा रहा है, लेकिन आज की वीडियो में आप सभी के लिए लेके आए हैं ऑफिशियल अपडेट जो कि आपके N T A U G C NET June 2024 के एप्लीकेशन फॉर्म से जुड़ा हुआ है। आप सभी को ऑलरेडी पता है कि आपके जून का जो एग्ज़ाम का टेंटेटिव डेट है वो ऑलरेडी तय कर दिया गया है, जो है आपका 10 जून से लेके 21 जून के बिटवीन में। लेकिन एप्लीकेशन विंडो ओपन हो ही नहीं रहा है। आप सभी लोग परेशान हैं कि कब विंडो ओपन होगा। तो यूजीसी के जो हेड हैं एम जगदीश कुमार, उनके द्वारा देखा जाए तो एक ट्वीट किया गया है और ट्वीट में देखा जाए तो आपके N T A U G C NET के एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में देखा जाए सूचना दिया गया है। तो जो यूजीसी के हेड हैं जगदीश कुमार सर जी, इनके द्वारा एक पब्लिक नोटिस जारी किया गया था जो कि यूजीसी का था, और उस पब्लिक नोटिस में कहा गया था कि नेट का जो एग्ज़ाम होगा तो नेट के एग्ज़ाम में जो लोग क्वालिफाई होंगे उनके नेट का स्कोर जो होगा उसका उपयोग पीएचडी के एडमिशन में आप ले सकते हैं, जिसके लिए एक साल की वैलिडिटी दी जाएगी। नेट जो लोग क्वालिफाई होंगे उनके एक साल के लिए वैलिडिटी दी जाएगी और रिटन टेस्ट नहीं देके ओनली इंटरव्यू वो लोग देंगे और पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं। तो नेट वाले रिटन टेस्ट से एग्जेम्प्टेड हो जाएंगे और साथ में उनका जो नेट का स्कोर रहेगा उसी के आधार पे उनका पीएचडी में एडमिशन मिल जाएगा। इसके बारे में जगदीश कुमार सर जी ने ट्वीट किया, लेकिन देखा जाए इसी में ही देखा जाए तो उन्होंने एक चीज़ देखा जाए इंडिकेट किया है कि NTA is working on launching the NET application process for June 2024 session some time next week. यानी इन्होंने यहाँ पे एक आपको क्लू दे दिया है कि यानी कि अप्रैल में आपका फॉर्म का विंडो ओपन हो जाएगा, ये तो निश्चित तौर पे होगा। और इसके लिए उन्होंने कहा है कि नेक्स्ट वीक में, यानी मान के चलिए ये फर्स्ट अप्रैल से टेंथ अप्रैल के बीच में आपका विंडो ओपन हो जाएगा। तो मान के चलिए पाँच से सात के आसपास आपका एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा और एप्लीकेशन फॉर्म आप फिलअप करके सही तरीके से अपने नेट के एग्जाम का प्रिपरेशन जो ऑलरेडी आप कर रहे हैं उसको और भी बूस्टअप कर देंगे। ओके, तो आज की वीडियो में इतना ही। इस वीडियो का कोई भी क्वेश्चन आपको पूछना पूछ सकते हैं, और जब तक नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते हैं, thanks for watching educational channel और आप सभी का दिन बहुत बहुत शुभ हो।